नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Vikas Sharma और आज चर्चा शुरू करते हैं Urethral Stricture के ऊपर। पहले ये जानते हैं कि Urethral Stricture क्या होता है, उसके लक्षण क्या होते हैं और उसकी कौन सी होम्योपैथी में दवाइयां हैं जो Urethral Stricture को ठीक कर सकती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि Urethral Stricture क्या होता है। दोस्तों, Urethral Stricture हमारी पेशाब की नली की सिकुड़न को बोलते हैं। जब हमारी पेशाब की नली कहीं से सिकुड़ जाती है यानी कि नैरो हो जाती है, उसे Urethral Stricture बोलते हैं। दोस्तों, यूरेथ्रा क्या होता है? यूरेथ्रा यानी कि हमारी पेशाब की नली कहाँ स्थित होती है? दोस्तों, जो हमारा ब्लैडर होता है यानी कि पेशाब की थैली, वहां से जो पाइप आती है जिसके थ्रू हम पेशाब करते हैं उसे यूरेथ्रा बोलते हैं। ये नेक ऑफ द ब्लैडर यानी कि पेशाब की थैली से शुरू होती है और हमारे tip of the penis, males में टिप ऑफ द पीनस तक आती है, उसे दोस्तों यूरेथ्रा बोलते हैं। और जब वहां पर कहीं पे नैरोइंग हो जाती है या सिकुड़न हो जाती है उसे Urethral Stricture बोलते हैं। दोस्तों, यूरेथ्रा नैरो क्यों होता है यानी कि वहां पर सिकुड़न क्यों होती है, हमारी पेशाब की नली के अंदर सिकुड़न क्यों होती है? दोस्तों, जब हमारी पेशाब की नली के अंदर किसी तरह की कोई चोट लगती है या डैमेज होता है, बार बार रिकरेंट यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के कारण या किसी तरह की चोट लगने के कारण हमारे यूरेथ्रा में कोई डैमेज होता है या कोई चोट लगती है या किसी तरह की वहां पे इन्फ्लेमेशन होती है, तो दोस्तों वहां पर बॉडी अपने आप को हील करने की कोशिश करती है, यूरेथ्रा को हील करने की कोशिश करती है, यानी कि उसकी रिपेयर करने की कोशिश करती है। तो बॉडी जब रिपेयर करने की कोशिश करती है दोस्तों, वहां पर एक प्रोटीन के फाइबर्स जिन्हें कि हम कोलेजन बोलते हैं वो डिपॉजिट हो जाते हैं, जम जाते हैं, जिसके कारण वहां पे हार्डनिंग हो जाती है और जो पाइप का ल्यूमेन होता है, जो पाइप के अंदर का एरिया होता है, वो छोटा हो जाता है। दोस्तों, इसी तरह से हमारे Urethral Strictures बनते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं कि Urethral Stricture के लक्षण क्या होते हैं और कौन सी चीजें हैं जो Urethral Stricture को बनाती हैं। दोस्तों, दो मेन सिम्टम्स होते हैं। पहले होता है कि वीक धार, मतलब कमजोर धार होती है, पेशाब की धार धार नहीं रहती है, वो कमजोर हो जाती है। और दूसरा सिम्टम जो मेन होता है वो होता है कि पेशेंट को पेशाब करते समय जोर लगाना पड़ता है और कई बार दर्द होती है। दोस्तों, तीसरा लक्षण कुछ पेशेंट्स में होता है कि धार धार की तरह नहीं आती है, वो एक स्प्रे की तरह आती है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब हम गार्डन में पानी देते हैं, अगर हम नाली को आगे से दबा दें तो वो एक धार नहीं रहती, वो एक स्प्रे की तरह आती है। दोस्तों, इसी तरह Urethral Stricture में जब हमारा यूरेथ्रा कहीं से कंप्रेस हो जाता है, स्ट्रिक्चर हो जाता है, सिकुड़न हो जाती है, तो पेशाब की धार स्प्रे की तरह आती है। दोस्तों, चौथा लक्षण होता है कि पेशेंट को पेशाब बार बार आता है। स्ट्रिक्चर के कारण ब्लैडर अच्छे से खाली नहीं हो पाता, यानी कि पेशाब की थैली के अंदर जो पेशाब होता है वो एक बारी में खाली नहीं हो पाता, इसके कारण पेशेंट को बार बार पेशाब जाना पड़ता है। तो दोस्तों, ये थे लक्षण। और अब जानते हैं कि किन कारणों से Urethral Stricture होता है, कौन सी चीजें हैं जो हमारे यूरेथ्रा में डैमेज कॉज करती हैं। दोस्तों, Urethral Stricture के तीन मेन कारण होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कारण होता है इंजरी, सेकंड होता है यूरेथ्रल मैनिपुलेशंस और थर्ड होता है यूरेथ्रल इन्फेक्शंस।
तो दोस्तों, अब बारी बारी इनके ऊपर चर्चा करते हैं यूरेथ्रल इंजरीज किस तरह से होती हैं। दोस्तों, यूरेथ्रल इंजरीज बहुत कॉमन होती हैं और सबसे कॉमन होती है स्ट्रैडल इंजरी, यानी कि आप साइकिल चला रहे हैं और आप साइकिल की क्रॉस बार के ऊपर गिर गए, उस तरह की इंजरी को स्ट्रैडल इंजरी बोलते हैं, यानी कि आपके ग्रॉइन एरिया में किसी तरह की चोट लगती है। दोस्तों, क्रिकेट खेलते समय बॉल लग सकती है, हॉकी खेलते समय स्टिक लग सकती है, फुटबॉल लग सकती है, इन सब चीज़ों से ग्रॉइन इंजरीज होती हैं और भी बहुत सारे चीज़ों से ग्रॉइन इंजरी हो सकती है। तो जब भी ग्रॉइन इंजरी हो तो urethral stricture के चांसेस बढ़ जाते हैं, उनसे urethral stricture फॉर्म हो जाता है। तो दोस्तों, सेकेंड चीज जिस पे आते हैं वो है यूरेथ्रल मैनिपुलेशंस। दोस्तों, यूरेथ्रल मैनिपुलेशंस बोलते हैं जब यूरेथ्रा के अंदर किसी तरह के कोई इंस्ट्रूमेंट डाला जाता है। हाँ, ये बड़ा कॉमन होता है कि जब पेशेंट का ऑपरेशन होता है या प्रोस्टेट की सर्जरी होती है तो यूरेथ्रा के थ्रू या तो कैथेटर डाला जाता है या स्कोप डाला जाता है प्रोस्टेट को रिमूव करने के लिए। वहां पर यूरेथ्रा में इंजरीज होना बहुत कॉमन होता है और उसके बाद स्ट्रक्चर बहुत इजीली डेवलप हो जाता है। दोस्तों, एक और चीज से इंजरी होती है वो है पासिंग ऑफ किडनी स्टोन। जब आपके गुर्दे में कोई पथरी होती है और वो किडनी से ट्रैवल करके आपके यूरेथ्रा के थ्रू बाहर निकलती है, वो भी कई बार यूरेथ्रा को इंजर कर देती है, जिसके कारण स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है। दोस्तों, तीसरा होता है रिकरेंट यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, यानी कि आपको पेशाब की नली के अंदर बार बार इन्फेक्शन हो रहे हैं। दोस्तों, इसके कारण भी स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाते हैं। इसमें गोनोरिया, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जो होती है, जिसके कारण रिकरेंट यूटीआईज होते हैं, उससे urethral stricture फॉर्म होने सबसे कॉमन होते हैं। तो दोस्तों, ये थे तीन कारण जिसके कारण हमें urethral stricture होते हैं। और अब आते हैं कौन सी होम्योपैथी में मेडिसिन हैं जिससे हमारे urethral strictures ठीक हो सकते हैं। दोस्तों, urethral stricture के लिए कन्वेंशनल सिस्टम यानी कि एलोपैथी में दो तरीके होते हैं। पहले तो होता है कि वो स्ट्रक्चर को डायलेट कर देते हैं, खोल देते हैं किसी चीज़ से डाल के, पर दोस्तों वो दोबारा से हो जाता है स्ट्रक्चर। जैसे आप खोलते हैं वहां पर इंजरी होती है, दोबारा से वहां टिश्यू फॉर्म होता है, कोलेजन या प्रोटीन, और फिर नैरोइंग हो जाती है। दूसरा तरीका होता है जिसे यूरेथ्रोप्लास्टी बोलते हैं कि मुंह की अंदर की लाइनिंग लेके वहां लगा दी जाती है, ट्रांसप्लांट कर दी जाती है। दोस्तों, उसमें भी कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं, वो भी दोबारा से नैरो हो जाती है। तो सर्जरीज जो होती हैं दोस्तों urethral stricture के लिए इतनी हेल्पफुल नहीं होती हैं। अगर आप अच्छे किसी होम्योपैथिक डॉक्टर को दिखाएं तो आपकी सर्जरी से बच सकते हैं और बहुत अच्छे से आपको रिलीफ मिल सकता है। दोस्तों, मैं तीन मेन मेडिसिन यूज करता हूं होम्योपैथी में और मैं उनके बारे में अभी जिक्र करूंगा। दोस्तों, वो तीन मेडिसिन हैं चिमाफिला, क्लिमैटिस और कैंथरिस। दोस्तों, चिमाफिला मैं देता हूं जहां पर पेशेंट को बहुत ज्यादा जोर लगाना पड़ता है, स्ट्रेन करना पड़ता है। क्लिमैटिस मैं वहां देता हूं जहां जोर इतना नहीं लगाना पड़ता पर धार बहुत वीक है। और दोस्तों, कैंथरिस मैं वहां देता हूं जहां पर बार बार जाना पड़ता है और बर्निंग होती है। ये तीन मेन इंडिकेशंस हैं जहां पर मैं ये तीन मेडिसिन यूज करता हूं। दोस्तों, बाकी सिम्टम जो urethral stricture के होते हैं, जोर लगाना पड़ना, वीकनेस, ये सब इन तीन मेडिसिन में मिलते हैं, बट इनके फाइन डिफरेंशिएटिंग पॉइंट मैंने आपको अभी बताए हैं, उनके बेसिस के ऊपर इनको मैं प्रिस्क्राइब करता हूं। दोस्तों, मैं चिमाफिला मदर टिंचर में यूज करता हूं, उसके पांच पांच ड्रॉप दिन में दो बारी पेशेंट को देता हूं। कैंथरिस थर्टी में यूज करता हूं और क्लिमैटिस भी थर्टी में यूज करता हूं।
दोस्तों, इनके अलावा मैं और भी मेडिसिन हैं जो यूज़ करता हूँ, जैसे कि थायोसिनामिनम, ये मैं वहाँ देता हूँ जहाँ पर मुझे स्कार टिश्यू डिसॉल्व करना होता है। दोस्तों, आर्निका भी देता हूँ एज अ सपोर्टिव मेडिसिन जहाँ पर इंजरी मिलती है। दोस्तों, सिलिशिया भी मैं यूज़ करता हूँ जहाँ पर मुझे स्कार टिश्यू रिमूव करना होता है या स्कार टिश्यू डिसॉल्व करने के लिए मुझे होम्योपैथिक मेडिसिन देनी होती है। तो दोस्तों, तीन मेन मेडिसिन चिमाफिला, क्लिमैटिस और कैंथरिस। चिमाफिला मेन जहां पर जोर लगाना पड़ता है, कई बार पेशेंट को आगे झुकना पड़ता है पेशाब करने के लिए और स्ट्रेनिंग करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेनिंग करनी पड़ती है। दोस्तों, क्लिमैटिस जहां पर धार बहुत वीक हो जाती है, कैंथरिस जहां पर आपको रिकरेंट यूटीआईज हो रहे हैं और बर्निंग हो रही है और बार बार पेशाब जाना पड़ रहा है। दोस्तों, जो बाकी तीन मेडिसिन मैंने बताई हैं, थायोसिनामिनम, आर्निका और सिलिशिया, ये सपोर्टिव मेडिसिन हैं, ये मेन मेडिसिन के साथ भी चल सकती हैं। तो दोस्तों, ये थी चर्चा हमारी होम्योपैथी और यूरेथ्रल स्ट्रिक्चर के लिए। आपको कोई और जानकारी चाहिए हो तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं Vikas at doctor homeo dot com पे, या आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे अपनी क्वेरी भेज सकते हैं या कॉल कर सकते हैं, हम आपको ज़रूर जवाब देंगे। तो दोस्तों, अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।